Good morning, students. Today we are going to start with chapter number 17, which is direction and time. अब डायरेक्शन क्या होती है? जब हमें किसी को अपना एड्रेस बताना होता है घर का तो हम क्या बोलते हैं? वहाँ से राइट लेना, वहाँ से लेफ़्ट लेना, राइट? हमें जब भी स्टेयर्स पर जाना होता है या फिर ऊपर से नीचे आना होता है हम क्या बोलते हैं? ऊपर जाइए मतलब अप एंड नीचे आइए मतलब डाउन, राइट? एंड टाइम सबको पता ही है क्या होता है time. One o'clock, two o'clock, three o'clock, right right eleven o'clock and twelve noon, right? ये चीज़ सबको पता है। और एक दिन में क्या होते हैं? ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं। हमेशा ये चीज़ याद रखना। नाउ यहाँ पे देखिए, इस पिक्चर में मैम क्या बोल रही है? Move a little to the right, थोड़ा सा राइट में चलिए क्लास। तो यहाँ पे ये बॉय क्या पूछता है मैम से? Ma'am where do we go, where is the right, हम कहाँ जाएं, राइट कहाँ पर है? क्योंकि उसे क्या नहीं पता राइट एक डायरेक्शन है कि मैम क्या बोल रही है, थोड़ा सा राइट डायरेक्शन में जाइए। अब इधर देखिए पैराग्राफ में, while trying to find a new place we usually ask people for help. जब भी हम किसी नई जगह पे जाते हैं तो हम क्या मांगते हैं? लोगों से मदद मांगते हैं, ठीक है। They tells us to turn left और राइट। और अगर हमें किसी का घर पता करना होता है तो वो क्या बोलते हैं? थोड़ा सा राइट जाइए या फिर थोड़ा सा लेफ्ट जाइए। They might also ask you to us to move up और डाउन, और वह कभी-कभी हमसे ऊपर और नीचे जाने के लिए भी बोल सकते हैं। These are called direction. और ये क्या होती हैं? डायरेक्शंस होती हैं, ठीक है। Now the main directions are east, west, north and south. जो चार मेन डायरेक्शन हम पढ़ते हैं वो क्या होती हैं? East, west, north and south, ठीक है। अब ये कैसे होती हैं? ऐसे होती हैं ये। ये होता है आपका नॉर्थ, ये होता है आपका साउथ, ये होता है आपका ईस्ट, ये होता है आपका वेस्ट, ठीक है। अब यहाँ से ईस्ट से क्या उगता है? सन उगता है, और यहाँ पे जाता है वो, और वेस्ट पे सन सेट होता है, ठीक है। जिसे हम क्या बोलते हैं? उत्तर, दक्षिण, पूरब एंड पश्चिम, ठीक है। तो इस तरह से आपके होती हैं डायरेक्शन ये चारों। They help us find, find places, और ये हमारी क्या मदद करती हैं? प्लेसेस फाइंड करने में मदद करती हैं। The sun rises in the east, और सन कहाँ से राइज होता है? ईस्ट से राइज होता है। When we stand and look at the rising sun, जब भी हम एक राइजिंग सन की तरफ देखते हुए क्या होते हैं? खड़े होते हैं, हम इधर देख रहे हैं, ठीक है, तो we are facing the east. हम किधर फेस कर रहे होते हैं? ईस्ट की तरफ हम फेस कर रहे होते हैं। Behind us in the west, हमारे पीछे क्या होता है? वेस्ट होता है। And on our left is north, हमारी राइट डायरेक्शन इधर होती है और ये लेफ्ट है, तो ये क्या होता है? नॉर्थ होता है। And on our right there is south. ठीक है, ये चीज़ समझ में आई सबको? North is opposite to south. North किसके ऑपोजिट होता है? साउथ के ऑपोजिट होता है। And east is opposite to west. East के किसके ऑपोजिट होता है? वेस्ट के ऑपोजिट होता है। ठीक है, नाउ यहाँ पे क्लू इन में देखिए, we use map to find places. हम मैप को यूज करते हैं प्लेसेस फाइंड करने के लिए। A map is a drawing of an area on paper. It shows all the places in the area. Now ये मैप क्या होता है? एक ड्राइंग होती है एक एरिया की पेपर पे, एंड वो हमें सारी प्लेसेस शो करती कर रही होती है जो उस जगह पर होती हैं। ठीक है, now come to the next page. Left, right, up, down, front and behind are ways of giving simple directions. Now ये सारे क्या हैं? Left, right, up, down, front and behind, ये सारे सिंपल वेज होते हैं डायरेक्शंस देने के लिए किसी को। They are used, they are used to find, sorry, no, they are used to find that are near. और ये हमें उन प्लेसेस को फाइंड करने में मदद करती हैं जो बहुत ही पास होती हैं। To find places that are far away, मतलब उन जगहों को ढूँढने के लिए जो बहुत दूर हैं, we use the four main direction. हम इन प्लेसेस को फाइंड करने के लिए जो बहुत दूर है, हम इन चार मेन डायरेक्शन का यूज़ करते हैं। ठीक है, north, east, west and south का। ठीक है, जो पास में प्लेसेस होती हैं उन्हें तो हम कैसे बताते हैं? Left, right, up, down, behind and front. लेकिन जो दूर होती हैं प्लेसेस उनके लिए हम नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट और साउथ का यूज़ करते हैं। These direction are given on map too, और ये मैप में भी गिवन होती हैं। The top of a map always show north and the bottom always show south and the right hand side of map shows east and the left shows west. ठीक है, मैप के ऊपर क्या होता है? नॉर्थ होता है। मैप के नीचे होता है साउथ। मैप के राइट में होता है, हेलो सॉरी, मैप के जो, अ, राइट में होता है ईस्ट एंड मैप के लेफ्ट में होता है west. Okay, नाउ ये किसका डायग्राम है? कंपास का डायग्राम है। A compass is an object used to find direction. Compass एक ऑब्जेक्ट होता है जो डायरेक्शन को फाइंड करने के लिए काम में आता है। It has a needle and always pointed to north. अब आपको ये कंपास दिख रहा है ना, इसमें देखिए अब आप यहाँ पे एक मिनट मैं जूम करती हूँ इसे। अब आपको यहाँ पे क्या दिख रही है, एक नीडल दिख रही है ना, ये रही। वो हमेशा कहाँ पॉइंट करती है? नॉर्थ पे पॉइंट करती है, जिससे हमें डायरेक्शन पता चल जाती है कि हम किस डायरेक्शन में हैं। जब भी हम एक कंपास लेके खड़े होंगे तो उसके निडल हमेशा नॉर्थ की तरफ हमें इशारा करेगी, और अगर हमें नॉर्थ पता होगा तो हमें बाकी डायरेक्शन अपने आप पता चल जाएंगी, क्योंकि नॉर्थ के राइट में क्या होता है? ईस्ट, नॉर्थ के लेफ्ट में वेस्ट, एंड नॉर्थ के ऑपोजिट क्या होता है? साउथ, राइट। नाउ यहाँ पे आइए, टाइम दिख रहा है आपको? नाउ अब हम पढ़ेंगे टाइम, ठीक है। नाउ अब आप लोग सब घर पे एक्सरसाइज क्या करेंगे, आपको पता करना है कि आपके घर में जो सन होता है आपका, वो आपके घर के फ्रंट साइड से उगता है या राइट या लेफ्ट या फिर बैक से। तो आपके जब आप अपने जब आप सन की तरफ फेस करते हैं तो आपके घर की डायरेक्शन क्या होती है वो आपको पता करना है। ओके, नाउ अब हम पढ़ेंगे time. The position of the sun in the sky help us tell time. Now हमें सन के डायरेक्शन कौन बताता है? ये चार directions, north, east, west and south. लेकिन जो टाइम होता है वो कौन बताता है हमें? सन बताता है उसकी पोजीशन से, ठीक है। The period between sunrise and sunset is called day time. सूरज उगता है और जब सूरज ढलता है तो क्या, तब क्या होता है? दिन होता है, तो उसे हम बोलते हैं day time. When sun rises it is called morning. और जब सन उगता है तो क्या होती है? मॉर्निंग होती है। When sun is directly above our head it is twelve o'clock. और जब सन हमारे बिल्कुल सर के ऊपर होता है तब क्या होता है? सुबह के बारह बजे होता है, मतलब दोपहर हो जाती है, राइट। सुबह के बारह बजते हैं ना। This time of the day is called mid day और नून। और ये टाइम होता है ना जब दिन का, उसे हम मिड डे या फिर नून कहते हैं, ठीक है। मॉर्निंग में दिख गया जब आप उठते हैं, एंड नून कब होती है? जब एग्जैक्टली कितने बजते हैं? बारह बजते हैं।
Now when the sun sets it is evening. ठीक है, जब भी आपने देखा होगा स्कूल में जब भी आप 12 बजे के बाद में किसी भी टीचर को विश करते हैं तो आप क्या बोलते हैं हमेशा? आफ्टरनून, बिकॉज 12 बजे एग्जैक्टली क्या होता है? नून होता है। एंड 12 बजे के बाद क्या शुरू हो जाता है? आफ्टरनून शुरू हो जाता है। फिर जब हम शाम में किसी को विश करते हैं तो क्या हम विश करते हैं? Good evening. The sunset it is evening. और जब सनसेट होता है तो इवनिंग होती है। The time between noon and after evening is called afternoon. और जो नून और इवनिंग के बीच में जो टाइम होता है वो होता है आफ्टरनून। ठीक है। The sun turns dark at night. और रात में क्या होता है? सन टर्न्स मतलब सन के आगे अंधेरा छा जाता है। ठीक है, रात होती है ना। And when the sun sets completely and we can't see it. रात में हम सन को नहीं देख सकते हैं। Instead we see the moon and stars in the sky. और हम क्या देखते हैं रात में? मून और स्टार्स को देखते हैं। Twelve o'clock is the night, twelve o'clock in the night is called midnight. और जब रात में बारह बजते हैं तो क्या होता है? मिडनाइट होती है। जब सुबह बारह बजते हैं तो क्या था? मिड डे होता था। Day and night together forms one complete day. ठीक है, तो डे एंड नाइट जब पूरे होते हैं तो क्या मिलता है हमें? एक कंप्लीट दिन मिलता है। नाउ हम टाइम कैसे बता सकते हैं? एक घड़ी को देखकर आपने हमेशा क्या देखा होगा? क्लॉक देखी होगी जिसमें ये नंबर्स लिखे होते हैं। ठीक है, एंड एक सबसे बड़ी आपको सुई दिखती है, एक छोटी एंड एक बहुत ही पतली सी जो बहुत तेज चलती है, राइट। और जो बड़ी वाली होती है वो जो पतली वाली है उससे धीरे चलती है एंड जो छोटी वाली है वो सबसे धीरे चलती है। We tell time, we tell time by looking at a clock और अ वॉच। नाउ हम एक क्लॉक को या फिर वॉच को देखकर टाइम बताते हैं। Clock has a small hand, long hand and thin hand. The face of the clock has the digit from 1 to 12. Now तीन आपकी होती हैं उसमें नीडल्स, एक तो होता है स्मॉल, लॉन्ग एंड थिन। ठीक है, नाउ उसमें कितने डिजिट्स होती हैं? 12 होती हैं, 1 टू 12 इस तरह से लिखी होती हैं। All three hands of the clock move from one to one number to other, और ये तीनों एक नंबर से दूसरे नंबर की तरफ जाती हैं। We can count hours, minutes, second by looking at these hands. Now आप इन तीनों हैंड्स की तरफ देखकर क्या पता कर सकते हैं? Hours, minute and second.
The small, the small hand of the clock tells us hour. जो ये छोटी वाली है ना, वो हमें क्या बताती है? घंटे बताती हैं। मतलब एक बजे हैं, दो, तीन, चार, पाँच, कितने बजे हैं वो बताती है। The long hand tell us the minute. Long हमें बताती है मिनट्स, मतलब एक मिनट, दो मिनट या फिर सिक्सटी मिनट्स हुए हैं। The thin hand tells us the second. ये हमें क्या बताती है? हर एक सेकंड का बताती है। ठीक है ना। A complete day is made up of twenty four hours. ये हमें पता है पूरा दिन कित-, कितने घंटों का होता है? ट्वेंटी फोर आवर्स का होता है। अब जो हमारे आवर्स होते हैं वो किस में डिवाइडेड होते हैं? मिनट में। ठीक है, एंड मिनट होते हैं सेकंड में divide. Each hour is made up of sixty minutes, और हर एक घंटा सिक्सटी मिनट्स का होता है। And each minute has sixty seconds. ठीक है, अब जब हमारी जो स्मॉल एंड है वो फोर से फाइव पर आती है तो हमारी जो लॉन्ग होती है ना ये नीडल, वो पूरी घूम जाती है। ठीक है, और जब हमारी ये जो लॉन्ग वाली है वो एक मिनट चलती है तो हमारी ये छोटी वाली होती है वो पूरी घूम जाती है। यानी कि अब हम इसे कैसे लिखेंगे देखो। So one day is equal to twenty four hours, one hour is equal to sixty minutes, one minute is equal to sixty second. Okay, ठीक है class. Now week, months and year. There are three sixty five days in a year. मतलब one year is equal to three sixty five days. ठीक है, तो जैसे कि टू ट्वेंटी वन चल रहा है अभी, तो इसमें कितने दिन होंगे? थ्री सिक्सटी फाइव डेज होंगे। A year has twelve months. एक ईयर में कितने मंथ्स होते हैं? ट्वेल्व मंथ्स होते हैं। थ्री सिक्सटी फाइव डेज होते हैं और ट्वेल्व मंथ्स होते हैं। Each month is divided into weeks. हर एक मंथ एक वीक, बहुत सारे वीक्स में डिवाइड होता है। और एक वीक में कितने दिन होते हैं? सेवन डेज होते हैं। ठीक है, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. There are fifty two weeks in a year. और एक ईयर में कितनी टू वीक्स होती हैं? कितनी होती हैं? फिफ्टी टू वीक्स होती हैं। ठीक है, Now some months of a year has thirty days. कुछ मंथ्स में थर्टी डेज होते हैं, कुछ में क्या होते हैं, थर्टी वन डेज होते हैं। February has twenty eight days और फेब्रवरी में ट्वेंटी एट डेज होते हैं। Every four years February has twenty nine days और हर चार साल के बाद में फेब्रवरी में एक दिन ऐड हो जाता है, वो होता है ट्वेंटी नाइन डे। तो उस ईयर को हम क्या बोलते हैं, लीप ईयर बोलते हैं। हर चार साल के बाद में फरवरी में ट्वेंटी एट के बाद में एक और दिन आता है जिसे, इसलिए हम उस ईयर को क्या बोलते हैं, लीप ईयर बोलते हैं। Okay, we can count the number of days in the month on our hands. अब हम अपने हैंड्स में वो मंथ्स होते हैं वो काउंट कर सकते हैं, जिससे हमें पता चल जाता है कि उसमें थर्टी डेज है या फिर थर्टी वन है। हमें फरवरी का तो याद रहता है कि हमेशा किस कितने डेज होंगे उसमें, ट्वेंटी एट या फिर ट्वेंटी नाइन। अब, अब यहाँ पे देखिए, अब आप जब भी अपनी मुट्ठी बंद करते हैं तो आपको ये वाला जो पोर्शन होता है उसे क्या बोलते हैं हम, groove and groove and knuckle होता है। Now start with from here, okay. Now यहाँ पे आता है जनवरी। जो आपका ये जो पोर्शन होता है इसमें आता है यहाँ पे जनवरी, ठीक है। देन यहाँ पे आता है, इसमें होता है थर्टी वन डेज। देन जो बीच में गैप होता है उस पर क्या आता है, फरवरी, उसमें होता है ट्वेंटी एट डेज। देन यहाँ पे आता है March, thirty one days. Then gap होता है उसमें क्या आता है, अप्रैल, थर्टी डेज। नौ फिर यहाँ पे आता है मई, यहाँ पे आता है मई, तो उसमें कितने दिन होते हैं, थर्टी वन डेज। देन आता है जून, उसमें होते हैं थर्टी डेज। एंड देन आता है जुलाई, ठीक है। तो ये आपका जुलाई पे पूरा एक हाथ पे ख़त्म हो जाता है। देन हम दूसरे हाथ से शुरू करते हैं। फिर यहाँ पे आता है अगस्त, मतलब जुलाई में भी थर्टी वन होता है, देन अगस्त पे भी थर्टी वन होंगे, बिकॉज वो जो बोन वाला पोर्शन है उस पे आता है। देन अगस्त के बाद आता है सितंबर, तो सितंबर में कितने दिन होते हैं, थर्टी, क्योंकि वो होल में आता है। देन अक्टूबर, क्योंकि वो भी किस पे आता है, बोन पे आता है, तो वो क्या होगा आपका thirty one. And again November thirty and December is thirty one. तो जो ग्रूव वाला पोर्शन होता है जिसमें गड्ढा होता है ग्रूव का मतलब होता है गड्ढा होता है जहाँ पे, इसे आप ऐसे याद कर सकते हैं, ग्रूव का मतलब गड्ढा, ठीक है। एंड नकल होता है जहाँ पे बोन होती है आपकी, तो उस पे आता है थर्टी वन डेज आते हैं। ओके, सो इस तरह से आप अपने हाथ पे जो है थर्टी वन डेज और थर्टी डेज पूरे मंथ के काउंट कर सकते हैं। Now come to the next page. Wrap up. Directions help us to find a place. Direction हमें एक प्लेस फाइंड करने के लिए मदद करती है। The four main directions are north, south, east and west. और चार मेन डायरेक्शन होती हैं north, south, east and west. A map is a drawing on a paper place of a place on a paper. Map एक होती है, ड्राइंग होती है पेपर पे आ, किसी प्लेस की। A compass is used to find out directions. It has needle that always point towards north. एक कंपास क्या होता है? एक सर्कुलर टाइप ऑब्जेक्ट होता है जो हमें डायरेक्शन फाइंड करने में मदद करता है और उसकी नीडल हमेशा नॉर्थ को पॉइंट करती है। We can tell the time by looking at a clock और वॉच। हम टाइम बता सकते हैं वॉच की तरफ या घड़ी की तरफ देखकर, ठीक है। क्लॉक होती है जो दीवार पे टंगी होती है, वॉच होती है जो हम हाथ में पहनते हैं। Morning, noon, afternoon, evening and night makes up one day. इन सबको मिला के क्या बनता है? एक दिन बनता है, ठीक है। Okay, this finish your chapter number seventeen, direction and time. Now exercises हम बाद में करेंगे। Okay, in your next class. Thank you and have a nice day.